नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत rti act 2005 के तहत nigrani vibhag में किसी भी तरह की सूचना प्राप्त करने के लिए किस प्रकार rti लगा सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन के ऑल क्लिक को दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे ग्रुप में अवश्य शेयर करें। फेसबुक, इंस्टाग्राम जहां भी हो अवश्य शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर दें। तो चलिए, जो nigrani vibhag में किस प्रकार सूचना प्राप्त करने हेतु प्रपत्र को भरेंगे उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो जिन्हें यह फॉर्म हो वो फॉर्म भर लेंगे, या जिन्हें फॉर्म ना हो वो टाइप करा सकते हैं, या सादे कागज़ पर एक आवेदन लिखित रूप से भी दे सकते हैं। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, nigrani vibhag, सूचना भवन, पटना 15, यह बिहार राज्य के nigrani vibhag से संबंधित है, इसलिए बिहार सरकार के nigrani vibhag सूचना भवन में ही है। पटना 15 पिन कोड है, 800015 है पूरा। अपना नाम और पूरा पता लिखेंगे। मैंने nigrani vibhag में ईमेल के माध्यम से एक थाने के खिलाफ शिकायत किया था, उसी के बारे में मैंने सूचना की मांग की थी। तो आप भी किसी भी तरह की nigrani vibhag में सूचना चाहते हैं या कोई शिकायत nigrani vibhag में किए हुए हैं तो उस पर rti लगाएंगे। किस प्रकार, आप लोग पूरा इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें। मैंने nigrani vibhag पटना के ईमेल S V C C V D N I C dot in पर दिनांक 26/11/19 को ग्यारह बज के बावन मिनट पर ए एम सुबह में email seven zero five eight P R A V I N S H A R M A Praveen Sharma at the rate Gmail dot com से भ्रष्टाचार से संबंधित सहायक थाना रतवारा आलमनगर मधेपुरा के खिलाफ किया था शिकायत। मैं जानना चाहता हूं कि इस आवेदन पर क्या कार्रवाई हुई, कार्रवाई की रिपोर्ट की प्रमाणित छाया प्रति चाहता हूं। इस प्रकार मैंने nigrani vibhag के अपर सचिव को एक शिकायत भेजा था, जिस पर मैंने यह rti लगाया है। तो मैं 10 रुपये का भारतीय पोस्टल टल तिथि इतना इतना से विभाग कार्यालय को भुगतान किया।
अपना हस्ताक्षर, मोबाइल नंबर और पूरा पता लिखेंगे, यहाँ स्थान लिख देंगे, अपना डेट दे देंगे। जो गरीबी रेखा से नीचे के हैं उन्हें कोई फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना गरीबी रेखा से बीपीएल कार्ड की छायाप्रति लगा देंगे। जिन्हें भारतीय पोस्टल ऑर्डर नहीं मिल रहा हो तो वो अपना डिमांड ड्राफ्ट से भी शुल्क दे सकते हैं या भारतीय नॉन जुडिशियली स्टाम्प से भी शुल्क जमा कर सूचना प्राप्त कर सकते हैं। तो यह मैंने लगाया था। अब आप लोग देखिए कि वहाँ से भी जवाब आया या पोस्टल ऑर्डर और रजिस्टर डाक के द्वारा मैंने भेजा था Nigrani vibhag को। पोस्टल ऑर्डर भी किस प्रकार भरा जाता है अगले वीडियो में मैं बता चुका हूँ। अब आप लोग देख लें कि वहाँ से मुझे किस प्रकार की सूचना दी गई थी। वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी अवर सचिव हुआ करते हैं, तो उन्होंने मुझे सूचना भेजी कि आपका जो है पत्रांक इतना को मिला, जो इतना को प्राप्त हुआ था, और प्रपत्र को में वर्णित परिवाद पत्र को विभागीय पत्रांक इतना द्वारा नियमानुसार कार्रवाई हेतु पुलिस महानिदेशक बिहार पटना को भेजा गया था, जिसकी छायाप्रति संलग्न है। तो आप लोग देख लें, उसकी जिस पत्रांक दिनांक से डीजीपी कार्यालय को भेजा गया था उसका भी पत्रांक दिनांक का छायाप्रति मुझे भेजा गया है लगा के, आप लोग भी देख लें। यह है बिहार सरकार निगरानी विभाग सूचना भवन पटना। यह अरुण कुमार ठाकुर थे विशेष कार्य पदाधिकारी निगरानी विभाग के, उनके द्वारा पुलिस महानिदेशक बिहार पटना को भेजा गया था छः दो दो हज़ार बीस से। आप लोग भी देख लें। यदि आप लोगों को भी निगरानी विभाग में कोई rti लगाना हो तो इस प्रकार आप प्रपत्र को भेजकर rti लगा सकते हैं। जिन्हें कोई क्रिया प्रतिक्रिया देनी हो तो वो अपना कमेंट अवश्य करेंगे। जय हिंद।